फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे English romantic poet John Keats की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है Ode to a Nightingale. ये पोएम 1819 में लिखी गई थी और साथ ही कीट्स की one of the most famous poems मानी जाती है। फ्रेंड्स, अपनी लाइफ टाइम में कीट्स ने कई ओड्स लिखे हैं। ओड ऐसी पोएम्स को कहा जाता है जो किसी एक पर्टिकुलर इवेंट, ऑब्जेक्ट या थिंग को डिस्क्राइब करते हैं। और उन सभी ओड्स में ode on a Grecian urn, ode to autumn, ode to a nightingale, ये सभी शामिल हैं। इन सारी पोएम्स में ये जो पोएम है Ode to a Nightingale, ये सबसे लंबी है। ये पोएम 80 लाइंस की है और एट टेन लाइन स्टैंजाज में बांटी गई है। साथ ही बात करें हर स्टैंजा की राइमिंग स्कीम की तो वो है A B A B C D E C D E. Friends, nightingale एक तरह की बर्ड को कहा जाता है, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल बर्ड होती है और उससे भी ज़्यादा ब्यूटीफुल और म्यूज़िकल होता है उसका गाना, यानी उसकी आवाज़ जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा मधुर होती है। और यहाँ ये जो स्पीकर हैं इस पोएम में वो नाइटिंगेल के इस गाने को सुनते हैं और फिर नाइटिंगेल से ही बातें करते हैं। अब फ्रेंड्स, बात करें इस पोएम की थीम की तो इस पोएम में कुछ बेसिक थीम्स को डिस्कस किया गया है। पहली है डेथ एंड इमॉर्टैलिटी, यानी मृत्यु और इमॉर्टैलिटी यानी कभी नहीं मरना। यहाँ जो पोएट हैं वो ह्यूमन लाइफ को इस नाइटिंगेल की लाइफ से कंपेयर करते हैं। उनका मानना है कि ह्यूमंस जो हैं वो मॉर्टल हैं, मर जाते हैं और उनके मरने के बाद उन्हें कोई याद तक नहीं रखता। लेकिन ये जो नाइटिंगेल है ये इमॉर्टल है और ये इमॉर्टल है अपने इस गाने के चलते जो कभी नहीं बदलेगा और लोग हमेशा उसके इस गाने को याद रखेंगे। साथ ही यहाँ एक और थीम को डिस्कस किया गया है और वो है कॉन्शियसनेस एंड आइसोलेशन, यानी इस पूरी पोएम में पोएट जो हैं वो इस ह्यूमन वर्ल्ड को छोड़ कर जाना चाहते हैं, खुद को आइसोलेट कर देना चाहते हैं इस ह्यूमन वर्ल्ड से, क्योंकि उन्हें पता है कि ह्यूमन वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, परेशानियां हैं और साथ ही इन प्रॉब्लम्स को भुलाने के लिए वो लगातार कोशिश करते हैं कि वो खुद को इंटॉक्सिकेट कर सके, ड्रिंक करें और अपनी कॉन्शियसनेस को, अपने होश को खो दें ताकि उन्हें ये प्रॉब्लम्स, ये पेन फील ना हो। तो फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे जब हम इस पोएम को पढ़ेंगे।
अब अगर बात करें इस पोएम की पोइट की तो John Keats एक इंग्लिश रोमांटिक पोइट थे। उनका जन्म हुआ था थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 1795 में और उनकी डेथ हुई थी ट्वेंटी थर्ड फरवरी 1821 में। उनकी डेथ जो थी वो बहुत ही कम उम्र में हो गई थी क्योंकि उन्हें ट्यूबरक्यूलोसिस नाम की एक बीमारी हो गई थी। साथ ही फ्रेंड्स, अगर बात करें John Keats की फेमस वर्क्स की तो उसमें Ode to a Nightingale, Ode to Autumn, Ode on a Grecian Urn, Sleep and Poetry, On First Looking into Chapman's Homer, ये सभी पोयम शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस पोयम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। My heart aches and a drowsy numbness pains my sense, यानी मेरा दिल जो है वो दुख रहा है, उसमें दर्द है और साथ ही मेरे शरीर में ऐसा लगता है मानो मैं ड्राउजी हूँ, यानी मैं थक चुका हूँ, कमज़ोर हो रहा हूँ और पूरा शरीर जो मेरा है वो दर्द के कारण नम्ब हो चुका है, सुन्न पड़ चुका है। As though of hemlock I had drunk. Friends, hemlock जो है वो एक तरह के प्लांट को कहा जाता है जिसके पत्तों में नशा होता है। तो पोइट कहते हैं मुझे ऐसा लग रहा है मानो मैंने हेमलॉक को पी लिया हो, हेमलॉक के पत्तों को पीस कर उनका रस पी लिया हो और इसलिए मुझे ऐसा दर्द, ऐसी प्रॉब्लम्स फील हो रही हैं। और emptied some dull opiate to the drains, one minute past and Lethe wards had sunk. और साथ ही मुझे ऐसा लग रहा है मानो मैंने कोई ओपिएट यानी कोई नशीला पदार्थ खाया हुआ है और मैं क्या कर रहा हूँ तो मैं लीथ वर्ड्स, फ्रेंड्स लीथ एक तरह की मिथोलॉजिकल रिवर है जो माना जाता है कि ग्रीस में तो ज़मीन के नीचे अंडरग्राउंड फ्लो करती है और उसका जो पानी है वो आपको सब कुछ भुला देता है। तो पोइट कह रहे हैं ऐसा लगता है मानो मैंने कोई नशीला पदार्थ खा लिया हो और फिर मैं जाकर उस लीथ नदी में गिर गया हूँ और इसलिए मैं सब कुछ भूलता जा रहा हूँ, मुझे इस तरह की फीलिंग्स आ रही हैं। It is not through envy of thy happy lot, but being too happy in thine happiness. यानी ये सब इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि मैं तुम्हारी खुशहाली से एनवी करता हूँ, मुझे तुमसे जेलसी है, नहीं, बल्कि इसलिए हो रहा है क्योंकि मैं तुम्हारी खुशी में बहुत ज़्यादा खुश हूँ। अब यहाँ पर ये किसकी बात हो रही है तो उस नाइटिंगेल पक्षी की बात हो रही है। वो नाइटिंगेल बर्ड जो है खुशी से अपना गीत गा रहा है और जो पोएट हैं उसकी खुशी में खुश हो रहे हैं, इसलिए उन्हें ऐसा फील हो रहा है मानो उन्होंने नशा कर लिया हो और उनकी पूरी बॉडी में पेन हो रहा हो।
That thou light winged dryad of the trees. Friends, dryad जो है वो एक तरह की फेरी को कहा जाता है जो पेड़ों में रहते हैं। तो पोइट यहाँ पर कहते हैं कि तुम क्या हो, तुम उस ड्रायड की तरह हो जिसके हल्के पंख होते हैं और वो पेड़ों में रहता है। In some melodious plot of beechen green and shadows numberless. और साथ ही तुम कहाँ हो तो एक मेलोडियस प्लॉट में, एक घास के मैदान में हो और वो जगह मेलोडियस हो चुकी है तुम्हारे गाने से। वहाँ क्या है, बीचन ग्रीन है यानी हरियाली छाई हुई है और साथ ही शैडोज नंबरलेस हैं यानी बहुत सारी परछाइयाँ हैं, बहुत सारे पेड़ हैं, उनकी परछाइयाँ हैं। ऐसी जगह पर बैठकर तुम क्या कर रहे हो, singest of summer in full throated ease. Summer के बारे में, गर्मी के मौसम में गा रहे हो अपनी पूरी आराम के साथ। यानी फर्स्ट स्टैंजा में पोइट बताते हैं कि मैं तुम्हारा गाना सुन रहा हूँ, तुम एक प्लॉट पर बैठकर गाना गा रहे हो और उस गाने से मुझे ऐसी खुशी मिल रही है, तुम्हारा गाना सुनकर मुझे ऐसी खुशी मिल रही है, मानो लगता है कि मैं नशे में हूँ। O for a draught of vintage that hath been cooled a long age in the deep delved earth. Friends, vintage यानी विंटेज वाइन, बहुत ही पुरानी शराब जो है, तो उसका एक ड्रॉट, एक छोटा सिप मुझे मिल जाता और वो शराब कैसी होती तो जिसे कूल किया जाता, रखा जाता फॉर अ लॉन्ग एज, एक लंबे समय के लिए, कहाँ पर, तो ज़मीन के नीचे। फ्रेंड्स, शराब के बारे में कहा जाता है कि वो जितनी पुरानी होती है उतनी अच्छी होती है। तो पोइट कहते हैं मुझे ऐसी ही एक पुरानी शराब मिलती जो क्या होता, ज़मीन के नीचे उसे रखा गया होता, ताकि tasting of flora and the country green, उसमें स्वाद आ जाता, किसका, तो फ्लोरा का, फ्लावर्स का, और साथ ही जो कंट्री ग्रीन है यानी जो धरती की हरियाली है, यानी बिल्कुल जो अर्थली फ्लेवर होता है वो उस शराब में आ गया होता। Dance and provincial song and sun burnt mirth, और साथ ही क्या आ जाता तो जो डांस का टेस्ट होता है और साथ ही जो लोग आपस में गाते हैं और जो सनराइज़ होती है, जो उसमें सूरज की रोशनी होती है, उसकी जो खुशी होती है, वो सब कुछ कहाँ आ जाती तो उस शराब में। ऐसा शराब मैं टेस्ट करना चाहता हूँ जो मुझे इन सब की फीलिंग दे। O for a beaker full of the warm south, यानी काश मुझे एक बीकर, एक बड़ा सा जग भरा हुआ मिलता, किसका, ऑफ द वार्म साउथ, यानी ऐसा श, ऐसी शराब का जिसे पीने के बाद मैं डायरेक्ट सदर्न एरियाज़ में पहुंच जाता। साउथ में गर्मी थोड़ी ज़्यादा होती है तो मैं वहाँ के मौसम को एंजॉय कर पाता, ऐसी शराब मुझे मिलती।
Full of the true the blushful Hippocrene. Friends, Hippocrene जो है वो एक तरह के स्प्रिंग, एक तरह का झरना है और कहा जाता है कि उसका पानी पीने से पोएटिक इंस्पिरेशन मिलता है, यानी आप अच्छी पोइट्री लिख पाते हैं। तो पोएट यहाँ पर कह रहे हैं कि काश मुझे उस हिपोक्रीन के पानी का एक जग मिलता और उसे पीते ही मुझे वो जो साउथ के एरियाज़ हैं जहाँ गर्मी छाई हुई है, हरियाली है, उसकी फीलिंग मिलती। With beaded bubbles winking at the brim, और साथ ही उसकी ऊपर, ऊपरी सतह पर क्या होते, छोटे छोटे बबल्स बन रहे होते। And purple stained mouth that I might drink, और साथ ही मेरा जो मुँह होता उस पर पर्पल कलर के निशान बन चुके होते। क्यों? क्योंकि मैंने वो शराब पी है और उस शराब का जो कलर है वो मेरे मुँह पर, मेरे होठों पर लग गया है। And leave the world unseen and with thee fade away into the forest dim. और इतना कुछ होने के बाद, इस तरह ड्रंक होने के बाद मैं क्या करता, तो मैं इस दुनिया को छोड़ देता और तुम्हारे साथ उस जंगल की धुंधली रोशनी में मैं फेड कर जाता, गायब हो जाता। यानी मुझे अपनी इस दुनिया में नहीं रहना है, मैं तुम्हारी साथ तुम्हारी दुनिया में रहना चाहता हूँ। इसलिए जैसे ही मैं ये शराब पीऊँगा, मेरी जो सेंसेस हैं वो सही से काम नहीं करेंगी और मैं तुम्हारी साथ इस दुनिया को छोड़कर चला जाऊँगा। Fade far away, dissolve and quite forget what thou amongst the leaves hast never known. यानी मैं तुम्हारे साथ फेड कर जाना चाहता हूँ, यहाँ से डिसअपियर कर जाना चाहता हूँ और सब कुछ भूल जाना चाहता हूँ। वो सब कुछ क्या है तो जो तुमने उन पत्तों में बैठकर कभी नहीं जाना। यानी पोएट नाइटिंगेल को कह रहे हैं कि तुम ये सारी प्रॉब्लम्स को नहीं जानते हो जो मैं तुम्हें बताने वाला हूँ। मैं इन प्रॉब्लम्स को भूलना चाहता हूँ और तुम्हारे साथ गायब होना चाहता हूँ। The weariness, the fever and the fret, here where men sit and hear each other groan. यानी यहाँ पर क्या है तो वियरीनेस है, यानी एक तरह की एग्जॉशन है, थकावट है, बीमारियाँ हैं और परेशानी है। ये सभी चीज़ें हैं कहाँ, जहाँ आदमी आते हैं और एक दूसरे को अपनी प्रॉब्लम सुनाते हैं। यानी ये जो ह्यूमन वर्ल्ड है यहाँ बहुत सारी परेशानियाँ हैं, बहुत ज़्यादा दुख है और इसके बारे में तुम नहीं जानते क्योंकि तुम अपनी दुनिया में रहते हो उन पत्तों के बीच। Where palsy shakes a few sad last grey hairs. Palsy एक तरह की बीमारी होती है, तो ये जो पैल्सी है इससे क्या होता है, जो आखिरी बाल होते हैं वो भी झड़ जाते हैं, ग्रे कलर के हो जाते हैं।
Where youth grows pale and spectre thin and dies और जहाँ क्या होता है, जो जवानी होती है, वो धीरे धीरे फीकी पड़ जाती है, लोगों का वज़न घट जाता है, वो पतले दुबले हो जाते हैं और फिर अंत में मर जाते हैं। यानी जो खूबसूरती मिली थी हमें हमारी यूथ में, वो समय के साथ हमसे छिन जाती है। और ये दिखाती है कि ह्यूमंस क्या हैं, मॉर्टल हैं, उनकी डेथ हो जाती है, वो मर जाते हैं। Where but to think is to be full of sorrow and leaden eyed despairs यानी वहाँ जहाँ मात्र सोचने से, थिंक यानी सोचने से क्या होता है, हम सौरो से, दुख से और डिस्पेयर यानी निराशा से भर जाते हैं। इतनी ज़्यादा परेशानियाँ हैं कि उनके बारे में सोचते ही हमें दुख फील होने लगता है। Where beauty cannot keep her lustrous eyes यानी जहाँ खूबसूरती जो है वो अपने आँखों की चमक को बचा कर नहीं रख पाती, समय के साथ वो चमक जो है वो गायब हो जाती है। और new love pine at them beyond tomorrow, और जो न्यू लव है वो टुमारो से ज़्यादा नहीं रह पाता, यानी जो प्यार है वो भी समय के साथ ख़त्म हो जाता है। अब ये लाइन बहुत अलग है बाकी सभी पोएम्स में, क्योंकि हमेशा कहा जाता है कि प्यार कभी मरता नहीं है, लेकिन ये जो पोएट यहाँ पर हैं ये दिखा रहे हैं कि प्यार भी समय के साथ मर जाता है, लवर्स मर जाते हैं, ब्यूटी फेड कर जाती है। इतनी प्रॉब्लम्स हैं ह्यूमन वर्ल्ड में, इसलिए मैं इस ह्यूमन वर्ल्ड को छोड़कर इस नाइटिंगेल के साथ इसकी दुनिया में जाना चाहता हूँ। Away away for I will fly to thee, यानी अवे अवे यहाँ से दूर, बहुत दूर मैं तुम्हारे साथ उड़कर चला जाऊँगा, इस ह्यूमन वर्ल्ड को पीछे छोड़कर। Not charioted by Bacchus and his pards. Friends, Bacchus जो है वो गॉड ऑफ वाइन है, नशे के भगवान उन्हें कहा जाता है। तो मैं उनके साथ नहीं जा रहा हूँ, उनके और उनके जो पार्ट्स हैं, जो उनके फॉलोअर्स हैं, मैं उनके साथ नहीं जाऊँगा, मैं तुम्हारे साथ जाऊँगा। But on the viewless wings of poesy, किस पर चढ़कर सवार होकर, तो पोएसी यानी पोइट्री के जो विंग्स होते हैं, पोइट्री से हमें जो पंख मिलते हैं, वो पंख जो व्यूलेस हैं, दिखाई नहीं देते हैं, मैं उन पर सवार होकर तुम्हारे साथ चलूँगा। तुम्हारे पास तो खुद के पंख हैं, तुम उड़ जाओगे, मेरे पास कैसे पंख हैं, तो पोइट्री के पंख हैं। Though the dull brain perplexes and retards, भले ही मेरा जो दिमाग है वो डल है और इसलिए मुझे कंफ्यूज कर देता है, परप्लेक्स कर देता है, कंफ्यूज कर देता है और मेरी स्पीड को स्लो कर देता है। यानी जिस स्पीड से तुम आगे बढ़ते हो मैं उस स्पीड से शायद आगे नहीं बढ़ पाऊँगा, क्योंकि मेरा दिमाग मुझे रोकता है।
ऑलरेडी विद दी, यानी मैं बिल्कुल तुम्हारे साथ हूँ। ये जो मेरी इमेजिनेशन है पोइट्री के पंखों पर सवार होकर तुम्हारे साथ उड़ चलने की, उसमें मैं बिल्कुल तुम्हारे साथ ही हूँ। Tender is the night and haply the queen moon is on her throne. यानी जो रात है वो बहुत ही ज़्यादा जेंटल है, बहुत टेंडर है, अभी शुरू ही हुई है। और जो मून है, जो कि क्या है, इस रात की रानी है, वो अपने थ्रोन पर, अपने सिंहासन पर आ चुकी है। रात के समय में जहाँ चांद को होना चाहिए वहाँ वो पहुँच चुका है। Clustered around by all her starry fays, और उसके चारों तरफ क्या हैं, तो उसके जो स्टारी फेज हैं, यानी वो तारे जो उसकी परियां हैं, उसके फॉलोअर्स हैं, वो उसके चारों तरफ बिखरे पड़े हैं। But here there is no light, लेकिन यहाँ जहाँ मैं खड़ा हूँ वहाँ पर कोई रोशनी नहीं है, मुझे आगे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। Save from what heaven is with the breezes blown, सिवाय उस थोड़ी सी लाइट के जो कहाँ से आ रही है, तो उस हेवन से। जैसे जैसे ये ब्रीज जो है, ये विंड धीरे धीरे बह रही है, उस हेवन से, आसमान से थोड़ी सी रोशनी आ रही है, उस चांद से। Through verdurous glooms and winding mossy ways, और ये कहाँ से होते हुए आ रही है ये हवा, तो ये हवा आ रही है उन वर्ड्यूरस ग्लूम से, यानी बड़े बड़े झाड़ीदार पेड़ों से जो अंधेरे में चमक रहे हैं, और साथ ही उन वेज से, उन रास्तों से जो कैसे हैं, मौसी हैं, यानी उन पर काई लगी हुई है, वहाँ से ये हवा बहती हुई आ रही है। यानी मैं तुम्हारे साथ जाने के लिए रेडी हूँ, आगे बढ़ने को रेडी हूँ, लेकिन मुझे कुछ ठीक से दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि यहाँ रोशनी कम है। सिर्फ वो रोशनी है जो उस चांद से, उस हेवन से आ रही है, और धीमी धीमी बहती हवा है जो इन पेड़ों पर और यहाँ पर इन रास्तों पर दिखाई दे रही है। तो फ्रेंड्स, हमने इस वीडियो में इस पोएम के शुरुआत की 40 लाइंस को डिस्कस किया है। अब बाकी की जो 40 लाइंस हैं वो मैं एक दूसरी वीडियो में डिस्कस करूंगी, यानी इस वीडियो का एक सेकंड पार्ट आएगा, तो आप वो वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। साथ ही फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट और शेयर करें।